Hello friends and very warm welcome to Chiki's Biology another video. In this video today we will discuss about CMS and ED fake doctor arrested. आज हम लोग अपने इस टॉपिक पे बात करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले या इस टॉपिक पर डिस्कस करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि CMS ED जो डॉक्टर होता है वो फेक होता ही नहीं है और वो फेक हो ही नहीं सकता। और फ्रेंड्स, CMS ED doctor को जो लोग फेक डॉक्टर बताते हैं उनको CMS ED course के बारे में या फिर इस कोर्स को कहाँ कहाँ से रिकग्निशन मिली हुई है, कहाँ कहाँ से मान्यता मिली हुई है, इसके बारे में उनको कोई जानकारी नहीं होती। और अगर फ्रेंड्स कोई CMS ED doctor fake माना जाता है या अरेस्ट किया जाता है, वो किन कंडीशंस में अरेस्ट किया जाता है और किन कंडीशंस में जो है उसको अरेस्ट नहीं कर सकते, ये भी मैं आप लोगों के साथ में इन डिटेल आज यहाँ पे डिस्कस करूँगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन के बटन को वहाँ पे प्रेस ज़रूर कर दें। फ्रेंड्स, जो CMS ED course है, इस कोर्स को अगर आप लोगों ने एक वैलिड कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से या इंस्टीट्यूशन से किया है और आपके पास में एक वैलिड डिप्लोमा है, तो फ्रेंड्स आप लोग जो हैं एक एलिजिबल कैंडिडेट हैं या एक एलिजिबल डॉक्टर हैं under the guidelines of WHO, Madras high court का जो डिसीजन है उसके अकॉर्डिंग और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग और यूनिसेफ के रिकग्निशन के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स आप लोगों को फेक माना ही नहीं जा सकता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है वो एक ऐसी गवर्नमेंट बॉडी है कि उसने जो फैसला दिया है उस फैसले को सबको मानना पड़ता है। तो फ्रेंड्स आपको कोई फेक मान ही नहीं सकता, क्योंकि आपने एक वैलिड डिप्लोमा किया है और एक वैलिड कॉलेज से अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप लोग जो है बेझिझक बिना डरे अपना एक primary health care centre rural area में ओपन कर सकते हैं, सेमी अर्बन एरिया में ओपन कर सकते हैं। भले ही आप लोगों के पास में एनओसी भी नहीं है सीएमओ से, बट फ्रेंड्स अगर आपके पास में एनओसी नहीं है, सीएमओ ने आपको रजिस्ट्रेशन नहीं दिया है, तो आप लोगों का जो कॉलेज है वो वैलिड होना चाहिए जहाँ से आपने इस डिप्लोमा को किया है, और आपका जो डिप्लोमा है वो भी वैलिड होना चाहिए। और जो आपका कॉलेज है उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपका डिप्लोमा जो है ऑनलाइन अवेलेबल होना ज़रूरी है। अगर वहाँ पे कोई अधिकारी या सीएमओ या कोई पत्रकार या कोई भी हो, वो वो अगर कोई अधिकारी भी है, अगर आपके इनरोलमेंट नंबर को वो वहाँ पे ऑनलाइन चेक करना चाहता है कि वो आपके कॉलेज की या यूनिवर्सिटी की या इंस्टीट्यूशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे ऑनलाइन अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स आपका जो डिप्लोमा है वो वहाँ पे ओपन होके आना बहुत ज़रूरी है जब आपका एनरोलमेंट नंबर वहाँ पे डाला जाए। तो ये कुछ चीज़ें हैं, ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को पता होने चाहिए। और अगर कोई C M S E D doctor जो है फेक माना जाता है, उसके पीछे भी बहुत सारे कारण होते हैं या उसको अरेस्ट किया जाता है। और उनमें कारण ये है कि उसका डिप्लोमा जो है वो वैलिड नहीं है तो उसको अरेस्ट वहाँ पे किया जाएगा अगर वो प्रैक्टिस कर रहा है। और अगर उसका वैलिड कॉलेज नहीं है तो भी उसको वहाँ पे अरेस्ट किया जाएगा, क्योंकि एक अनवैलिड जो कॉलेज है वो आपको एक अनवैलिड डिप्लोमा देगा, जिसके चलते जो है आपको वहाँ पे गिरफ्तार किया जा सकता है, क्योंकि आप एक फेक डिप्लोमा के भी आप पे वहाँ पे प्रैक्टिस करते पकड़े जाएंगे। और फ्रेंड्स आप लोग जो हैं कई बार कुछ जो रूरल या सेमी अर्बन एरियाज़ में जो C M S E D diploma holders हैं वो क्या करते हैं, वो प्रॉपर जो गाइडलाइंस हैं डब्ल्यू एच ओ की या फिर यूनिसेफ की, उन गाइडलाइंस के अंडर वो काम नहीं करते वहाँ पे। और वो लोग जो हैं C M S E D diploma के बिहाफ पे एक हॉस्पिटल ओपन कर लेते हैं जिसमें वो पकड़े जाते हैं, या फिर एक्सपायरी मेडिसिन्स को वहाँ पे देते हैं पेशेंट्स को, या जैसे कि कुछ नारकोटिक ड्रग्स वहाँ पे ज़्यादा पैसे कमाने के चक्कर में लोगों में सप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं इस डिप्लोमा की आड़ में। और फ्रेंड्स कई C M S E D जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं उनको ये पता है कि इस डिप्लोमा को करने के बाद वो रूरल, रूरल और सेमी अर्बन एरियाज़ में सॉरी प्रैक्टिस कर सकते हैं, बट वो सिटी में अपना क्लिनिक ओपन करके बैठ जाते हैं, तो उनको फिर वहाँ पे अरेस्ट किया जाता है और उन्हीं को जो है C M S E D fake doctors वहाँ पे माना जाता है। वैसे अगर आप लोग जो है गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग काम करेंगे तो आपको कोई फेक नहीं मानेगा, आपको कोई अरेस्ट नहीं वहाँ पे करेगा। तो ये कुछ यहाँ पे रीजंस हैं, कुछ कारण हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। और इस डिप्लोमा की जो एक ऑथेंटिकेशन है उसको आप लोग जो है इन सभी पॉइंट्स को कंसिडर करने के बाद में वहाँ पे अंडरस्टैंड कर सकते हैं। So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for upcoming videos and latest updates. Thank you friends.